नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋतिक बोथरा और आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल Garima Bothara। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यदि आप आपकी कॉलेज परीक्षाएं होती है तो वो नए नियम से होगी। अब आपका पेपर है दोस्तों कितना इजी आने वाला है, इस बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि क्या क्या दोस्तों आपके पेपर के लिए नए नियम रहेंगे। मैं आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे अपने चैनल Garima Bothara को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा दीजिए, जिससे सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आपके पास पहुंचे सही व सटीक न्यूज़। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं एक बात और बता दूं कि ये सभी नियम केवल उन्हीं कॉलेज और विश्वविद्यालयों में लागू हो पाएंगे जहां पर कोरोना संक्रमण की स्थिति है वो बिल्कुल ठीक हो जाती है। क्योंकि यदि दोस्तों वहां पर उस क्षेत्र में जहां पर विश्वविद्यालय है, यदि वहां पर कोरोना संक्रमण से ग्रसित मरीज को मरीजों की संख्या अधिक होती है और ऐसी स्थिति बनती है कि परीक्षाएं ना करवाई जाए तो वहाँ के सभी छात्रों को है वो बिना परीक्षा ही अगली कक्षा में प्रमोट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये केवल उन विश्वविद्यालयों, कॉलेजों और विद्यार्थियों के लिए न्यूज़ है जिनके दोस्तों कोरोना संक्रमण की स्थिति है वो या तो अभी बिल्कुल भी नहीं है या दोस्तों मिड जून तक है वो नहीं रहने वाली है। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि अब आपके कॉलेज परीक्षाओं में किन किन नए नियमों के साथ आपकी परीक्षाएं करवाई जाएगी। ये दोस्तों आप देख सकते हैं, प्रयोग का मौका UGC ने विकल्प खुले छोड़े, तरीके की पहले देनी होगी सूचना, विश्वविद्यालयों को हफ्ते में छः दिन क्लास लगाने का सुझाव, ओपन बुक्स एमसीक्यू जैसे पैटर्न से भी विश्वविद्यालय करा सकेंगे परीक्षा। कोरोना संकट के बीच विश्वविद्यालयों को अब उन प्रयोग उन प्रयोगों को भी आजमाने का मौका मिलेगा जिन पर अमल को लेकर उन्हें कभी हिम्मत नहीं हटा पाते जुटा पाते थे। इन्हीं प्रयोगों में फिलहाल open book exam, MCQ, multiple choice question, OMR, optical mark reading और ओपन चॉइस जैसे विकल्प शामिल है। विश्वविद्यालय अब इन्हें अपने यहाँ आजमाने के लिए स्वतंत्र होंगे। इसके साथ ही जिन विश्वविद्यालयों के पास IT का अपना इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत है वे ऑनलाइन परीक्षाएं कराने के लिए भी स्वतंत्र होंगे। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग UGC ने कोरोना संकटकाल की चुनौतियों से निपटने के लिए विश्वविद्यालयों के लिए जो गाइडलाइन जारी की है उसमें इन सभी विकल्पों को सुझाया गया है। आगे दोस्तों पहले न्यूज पूरी में पढ़ लेता हूं और फिर आपको बताने वाला हूं कि जो open book open choice exam होता है वो क्या होता है। वैसे मैंने पहले भी बताया, लेकिन इस वीडियो में भी, भी आपको फिर से पूरा बता दूंगा। इसमें इन सभी विकल्पों को सुझाया गया है। हालांकि यह साफ किया गया है कि विश्वविद्यालय इनमें से किसी भी विकल्प से परीक्षाएं आयोजित कराने की तैयारी करें, उनकी सूचना पहले ही दे दे। बता दें कि UGC के सामने लंबे समय से विश्वविद्यालयों की परीक्षाओं में बदलाव को लेकर दबाव था। इसमें से सारे विकल्प भी शामिल थे, लेकिन वह किसी नए विवाद के डर से सदैव इससे पीछे हटता रहा है। हालांकि अब इन सभी प्रयोगों आजमाया जा सकेगा। UGC ने इसके साथ ही विश्वविद्यालय को एक और अहम सुझाव दिया है, जिसमें शैक्षणिक सत्र शुरू होने में देरी को देखते हुए जब भी विश्वविद्यालय खुले उन्हें हफ्ते में छह दिन खोलने का सुझाव दिया है। अभी देश के ज़्यादातर विश्वविद्यालयों में हफ्तों में पाँच दिन ही कक्षाएं लगती है। UGC का मानना है कि इससे वे छात्रों की पढ़ाई के हुए नुकसान की भरपाई कर सकेंगे। UGC ने विश्वविद्यालयों को परीक्षाओं को लेकर उपरोक्त सभी विकल्प ऐसे समय दिए हैं जब जुलाई में परीक्षाएं कराने का पूरा प्लान वह जारी कर चुका है। हालांकि इसके तहत विश्वविद्यालयों को सबसे पहले अंतिम वर्ष की परीक्षाएं करानी होगी जो एक जुलाई से पंद्रह जुलाई के बीच होनी है।
जबकि बाकी परीक्षाओं को 16 जुलाई से इकतीस जुलाई के बीच में किया जाना है। आगे दोस्तों, जो शोध कार्यों को जारी रखने के साथ प्रयोगशालाओं को खुला रखे विश्वविद्यालय, UGC ने यह भी कहा है कि शोध कार्यों को है वो जारी रखे। अब बात कर लेते हैं कि open book open choice exam और एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम क्या होते हैं और वो किस प्रकार से आपके लिए जाएंगे। ये देख लेते हैं ओपन बुक एग्जामिनेशन क्या होता है। An open book examination is one in which examiners are allowed to consult their class notes, text books and other approved material while answering questions. This practice is not uncommon in law examinations but in other subjects it is mostly unheard of. Hindi में देख लेते हैं दोस्तों, इसी को यदि हिंदी में देखें तो एक ओपन बुक परीक्षा वह है जिसमें परीक्षार्थियों को प्रश्नों का उत्तर देते समय उनके क्लास नोट, पाठ्य पुस्तक और अन्य अनुमोदित सामग्री से परामर्श करने की अनुमति दी जाती है। यह अभ्यास कानून की परीक्षाओं में असामान्य नहीं है, लेकिन अन्य विषयों में यह ज़्यादातर अनसुना है। यानी दोस्तों मैं आपको बता दूं, UGC ने है वो सभी विश्वविद्यालयों से यह बात कही है कि वो चाहे तो open book open choice base पर भी है परीक्षाएं ली जा सकती है, जिसमें विद्यार्थी है वो स्वयं परी, जो परीक्षा देंगे तो अपनी बुकें हैं वो साथ में लेकर बैठेंगे। उसमें होगा क्या दोस्तों कि आपके समय है वो घटा दिया जाएगा, तीन घंटे की जगह दो घंटे या डेढ़ घंटे का आपका पेपर होगा, आपको बुक के साथ में दी जाएगी, क्वेश्चनों की संख्या है लगभग वही रहेगी, कारण कि आपको बुक सामने दी जाएगी, आपको केवल दोस्तों है वो उस बुक को देख करके आंसर देना है उन क्वेश्चनों का। और क्या न्यूज़ है दोस्तों वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये देख सकते हैं दोस्तों, अब यदि हम बात करें राजस्थान की कि UGC गाइडलाइन एमसीक्यू व ओएमआर पैटर्न मुश्किल होगा यूनिवर्सिटी सिस्टम के लिए, ऑनलाइन परीक्षा के लिए तैयार नहीं विश्वविद्यालय, तीन हजार पेपर बाकी। UGC ने तो दोस्तों विश्वविद्यालयों को कह दिया था कि वो चाहे तो ऑनलाइन परीक्षाएं करवाए या ऑफलाइन करवाए, एमसीक्यू, ओएमआर या ओपन बुक ओपन चॉइस किसी भी आधार पर परीक्षाएं करवा सकती है। लेकिन यदि बात करें विश्वविद्यालय तो वो कह रहे हैं कि ऑनलाइन परीक्षा के लिए वो तैयार नहीं है। देख लेते हैं क्या न्यूज़ है। UGC ने सभी विश्वविद्यालयों में शेष रही परीक्षाओं को लेकर हाल में नई गाइडलाइन जारी की है। इसमें सीमित संसाधनों के बीच ऑनलाइन परीक्षा, multiple choice questions, OMR pattern, internal assessment और पिछले सेमेस्टर के अंकों के आधार पर फैसला लेने को कहा है। प्रदेश के विश्वविद्यालय के इंफ्रास्ट्रक्चर को देखते हुए ऑनलाइन परीक्षाओं को करवाना संभव नजर नहीं आ रहा है। कुछ यूनिवर्सिटीज में तो कैंपस में पढ़ने वाले छात्रों के लिए भी ऑनलाइन परीक्षा संभव नहीं है। राजस्थान विश्वविद्यालय Jaipur, MDS university Ajmer, Shekhawati university Sikar, Kota university Kota, RTU agriculture university Kota और वर्धमान महावीर ओपन यूनिवर्सिटी ऑनलाइन परीक्षाओं की संभावना से इनकार कर चुकी है। UGC गाइडलाइन के बाद सभी को अब नए तरीके से तैयारियां करनी होगी। सभी विश्वविद्यालयों के कैंपस व एफिलिएटेड कॉलेजों को मिलाकर अभी भी तीन हजार से अधिक पेपर बाकी है। इतने सारे विषयों की ऑनलाइन परीक्षा करवाना बड़ी चुनौती से कम नहीं है। कोविड नाइन्टीन की स्थिति को देखते हुए यह भी तय है कि विश्वविद्यालय में नया सेशन अब किसी भी हालत में है दोस्तों वो जुलाई में शुरू नहीं हो पाएगा। एमसीक्यू के लिए तैयार करने होंगे पेपर, यानी यदि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के बेस पर आपके एग्जाम करवाए जाते हैं तो विश्वविद्यालय ने जो आपके पहले से पेपर बना रखे हैं उनको उन्हें है वो हटाना पड़ेगा और नई पेपर है वो बनाने होंगे। उसके बाद में आपके दोस्तों ऐप है सैदा जिसे हम कहते हैं उसके द्वारा क्वेश्चन से पूछे जा सकते हैं, इसमें आपके समय घटा दिया जाएगा और क्वेश्चनों की संख्या को और अधिक बढ़ा दिया जाएगा, क्योंकि जो क्वेश्चन है दोस्तों, अब केवल आपको ओएमआर सीट पर एमसीक्यू में ए बी सी को ही फिलअप करना है। UGC ने कहा है कि एमसीक्यू पैटर्न पर पेपर संभव है। यूनिवर्सिटी में सेमेस्टर व कॉलेज में ईयरली परीक्षा होती है, परीक्षा के पेपर पहले ही बन जाते हैं, पेपर थ्योरी पर तैयार होते हैं। यूनिवर्सिटी एमसीक्यू पैटर्न पर जाती है तो फिर से उसे है वो पेपर तैयार करने होंगे। उधर यदि हम बात करें प्राइवेट स्टूडेंट्स का इंटरनल असेसमेंट भी बहुत मुश्किल, बड़ी संख्या में कॉलेज छात्र प्राइवेट स्टूडेंट्स के रूप में परीक्षा देते हैं, वे कॉलेज नहीं आते हैं, ऐसे में उनका इंटरनल असेसमेंट नहीं होता। यहाँ तक कि कॉलेजों की परंपरागत पढ़ाई में तो बीए व एमए जैसे कोर्सेज के कई विषयों में आंतरिक मूल्यांकन नहीं करके फाइनल एग्जाम का ही मूल्यांकन किया जाता है। ये दोस्तों बात हो रही है उन प्राइवेट स्टूडेंट्स की जो कि कॉलेज नहीं जाते हैं, जब उनका एग्जाम होता है तो उसी समय उनका इंटरनल असेसमेंट या इंटरनल असेसमेंट तो हो, हो नहीं पाता, इसी कारण उन्हें तुरंत ही वह प्रैक्टिकल होते हैं। तो इस बार दोस्तों उनके प्रैक्टिकल होने भी है वो मुश्किल हो गई है, इंटरनल असेसमेंट भी मुश्किल हो गया है, क्योंकि प्राइवेट स्टूडेंट्स अभी तक कॉलेज नहीं जा पाए हैं और लॉकडाउन की स्थिति में उनका जाना भी दोस्तों संभव नहीं दिख रहा है। और ये देखिए दोस्तों, जो आरपीएससी के पूर्व अध्यक्ष है प्रोफेसर बी एम शर्मा, उन्होंने क्या कहा है, एमसीक्यू से अधिक असर नहीं पड़ेगा, लेकिन सबसे बड़ी चुनौती ऑनलाइन Exams को लेकर आ सकती है। हालांकि यह भी असंभव जैसा कुछ नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर और इंटरनेट कनेक्टिविटी अच्छे मिले तो ऑनलाइन एग्जाम करवाने में भी हमारी यूनिवर्सिटी सक्षम है। उन्होंने कहा है कि यदि हमें एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर दिया जाए और अच्छी नेट कनेक्टिविटी दी जाए तो हम ऑनलाइन Exams भी करवा सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये मैं आपको बता दूं बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं लग रहा है। पूरे भारत की बात करें तो इक्का दुक्का विश्वविद्यालयों को छोड़ दे तो कहीं भी मैं आपको बता दूं ऑनलाइन एग्जाम नहीं होगा, क्योंकि यदि विश्वविद्यालय को पहली बात तो इंफ्रास्ट्रक्चर और इसी नेट कनेक्टिविटी प्राप्त नहीं है कि वो है परीक्षाएं करवाई जा सके। दूसरी बात, यदि उन्हें ये सुविधाएं दे भी जाती है तो उन छात्रों विद्यार्थियों का क्या होगा जो दूर दराज गाँवों में रहते हैं, जिनके पास इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है, जिनके पास मोबाइल या पीसी जैसा कोई भी सिस्टम नहीं है। यदि विश्वविद्यालय परीक्षाएं लेती है तो उन्हें सब विश्व विद्यार्थियों के बारे में सोचकर ही कोई निर्णय लेगा, लेना होगा। और मैं खुद यदि पर्सनल मेरी बात करें दोस्तों तो मेरी पर्सनल सोच यही है कि किसी भी विश्वविद्यालय के एग्जाम है वो इस कंडीशन में ऑनलाइन नहीं होने चाहिए। पहले विद्यार्थियों को ऑनलाइन एग्जाम के लिए तैयार करना चाहिए, उन्हें पहले दोस्तों जो उनके इंटरनल असेसमेंट होते हैं एक दो तीन बार वो करवाए जाने चाहिए, उनके बाद में ही जो उनकी फाइनल ईयर के जो फाइनल एग्जाम होते हैं, सेमेस्टर के एग्जाम होते हैं या बीटेक इंजीनियरिंग के एग्जाम होते हैं, वो बाद में ही है वो सीधे ऑनलाइन करवाए जाने चाहिए। इस बात का भी उन्हें ध्यान रखना चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों ये भी देख लीजिए, उच्च शिक्षा से जुड़ी टास्क फोर्स की सिफारिशें लागू, इस साल छात्र संघ चुनाव नहीं, सभी विश्वविद्यालयों में एक पाठ्यक्रम। उच्च शिक्षा से जुड़ी टास्क फोर्स ने तय किया है कि नए सत्र में छात्र संघ चुनाव नहीं कराए जाएंगे। लॉकडाउन की अवधि के बाद विश्वविद्यालय किसी भी प्रकार की छुट्टियां अपने शैक्षणिक कैलेंडर में प्रस्तावित नहीं करेंगे और राज्यपाल सचिवालय से इसका अनुमोदन करेंगे। राज्यपाल कलराज मिश्र ने गुरुवार को राजभवन से वीसी के जरिए विश्वविद्यालयों के कुलपतियों से उच्च शिक्षा पर गठित टास्क फोर्स की अनुशंसाओं पर चर्चा की। ये अनुशंसाएं अब विश्वविद्यालयों में लागू होगी। राज्यपाल ने कहा कि सभी विश्वविद्यालय अगले सत्र से समान रूप में UGC का पाठ्यक्रम अपनाएं ताकि विद्यार्थियों की ओर से विश्वविद्यालय परिवर्तन की स्थिति में कठिनाई ना हो।
ऐसा करने से चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम भी आसानी से लागू हो सकेगा। यानी मैं आपको यदि दोस्तों बताऊं तो राज्यपाल ने कहा है कि सभी जितने भी विश्वविद्यालय उन्हीं को सभी को समान पाठ्यक्रम रखने होंगे। अब तक ये हो रहा था कई विश्वविद्यालयों में जो फर्स्ट ईयर की किताबें थी वो सेकेंड ईयर में चल रही थी, सेकेंड ईयर वाली फाइनल में। लेकिन जब राज्यपाल ने ऐसी दोस्तों आदेश दे दिया या मैं कह दूं कि मांग कर दी है कि सभी के है वो सेम सिलेबस होना चाहिए, तो अब ये मुश्किल है। अब सभी के दोस्तों जिनके फर्स्ट ईयर में यदि एग्जाम की कोई बुक मान लीजिए है एक है तो सभी विश्वविद्यालयों में वही बुक है वो चलेगी। और जो छात्रों को शैक्षणिक जानकारी है वो किस आधार पर दी जाएगी इस बारे में भी उन्होंने बताया है। ऐप और ईमेल के जरिए मुहैया कराएं। राज्यपाल ने कहा कि विश्वविद्यालय अपनी वेबसाइट को इंटरैक्टिव बनाए ताकि विद्यार्थियों की परीक्षा परिणाम, प्रवेश आदि संबंधी जिज्ञासाओं का तुरंत उत्तर दिया जा सके। परीक्षा सहित अन्य शैक्षणिक जानकारियां ऐप, एसएमएस, व्हाट्सएप व ईमेल के जरिए दी जानी चाहिए। विश्वविद्यालयों द्वारा सब्जेक्ट वाइज बेस्ड फैकल्टी को चिन्हित कर उनके लेक्चर वेबसाइट पर अपलोड करें ताकि दूसरे विश्वविद्यालयों के विद्यार्थी लाभ उठा सके। नए सत्र से ऑन स्क्रीन इवेल्युएशन सिस्टम से कॉपी जांचने की प्रक्रिया पीजी स्तर से अपनाई जाएगी। तकनीकी विश्वविद्यालयों द्वारा इसे सभी कक्षाओं के लिए अपनाया जाना प्रस्तावित है। सभी विश्वविद्यालय मई के प्रथम सप्ताह में वित्त समिति की बैठक बुलाकर राज्य वित्त विभाग, UGC, आईसीएआर, डीएसटी आदि से पिछले वित्तीय वर्ष के बचे प्रावधानों को सितंबर तक व्यय करने की अनुमति प्राप्त करें। यानी मैं आपको बता दूं दोस्तों, आपके लिए कोई भी न्यूज होती है तो वो विश्वविद्यालय द्वारा आपको ऐप और ईमेल के माध्यम से बता दी जाएगी। और यदि आप तक दोस्तों न्यूज नहीं पहुंच पा रही है तो आप कमेंट बॉक्स में अपने विश्वविद्यालय का नाम, साथ ही साथ में आपके डिस्ट्रिक्ट और राज्य में कितने कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या है वो मुझे कमेंट में लिखकर बता दीजिए, जिससे मैं आपके विश्वविद्यालय की सही व सटीक जानकारी है वो आप तक पहुंचाने का प्रयास करूं। आगे भी यदि आपके परीक्षाओं से जुड़ी हुई या आपके प्रमोशन से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी, कोई भी अपडेट आती है तो आपके अपने चैनल Garima Bothara पर आपको सबसे पहले मिल जाएगी। इस वीडियो को दोस्तों कॉलेज विश्वविद्यालय के अधिकतम विद्यार्थियों तक शेयर करना अब आपकी नैतिक जिम्मेदारी और कर्तव्य है, जिससे उन्हें भी इस बात का जानकारी मिल सके कि इस बार हो सकता है उनके क्वेश्चन है वो एमसीक्यू बेस पर हो या open book open choice base पर हो, जिससे वो दोस्तों अपने तैयारी का ढंग बदल ले और इस प्रकार से तैयारी करें कि वो एमसीक्यू और open book open choice exam देने के लिए भी तैयार रहे। धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो अधिक से अधिक शेयर करें।